एरिया कैसे कैलकुलेट करते हैं। तो चलिए जल्दी से देख लेते हैं कि आज हम इस वीडियो में क्या क्या चीजें कवर करने वाले हैं। जैसे नंबर वन, सबसे पहले हम देखेंगे कि हमारे घर का एस्टिमेटेड कॉस्ट हम कैसे निकालते हैं कि हमारा घर बनाने में कितना पैसा लगेगा। सेकंड, हम देखेंगे कि घर बनाने के लिए लेबर रेट क्या है, मींस आपको ठेकेदार को किस रेट में काम देना है। अगर लेबर रेट में काम देना है तो क्या रेट होंगे और अगर विद मेटेरियल काम देना है तो क्या रेट रहेंगे। थर्ड, हम बात करेंगे कि आपको ठेकेदार का चुनाव कैसे करना है, ठेकेदार को काम देते हुए आपको किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। फोर्थ, हम देखेंगे कि ठेकेदार तय किए गए रेट में आपको क्या क्या काम करके देने वाला है और किन किन कामों का आपको एक्स्ट्रा चार्ज करेगा, यानी कि किन किन कामों का आपको ठेकेदार को एक्स्ट्रा पैसा देना होगा। फिफ्थ, हम पेमेंट प्लान देखेंगे कि आपको ठेकेदार को पैसे कैसे कैसे और कब कब देने हैं। और लास्ट में मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स भी to calculate estimated construction cost of a house, कि आप ये कैसे पता करें कि आपका घर बनाने में कितना पैसा लगेगा, एरिया और साइज कुछ भी हो। तो दोस्तों सबसे पहले आप ये समझें कि बेसिकली तीन तरह की हाउस कंस्ट्रक्शन की जाती है, type A class house construction, type B class house construction और type C class house construction. जो टाइप ए क्लास की हाउस कंस्ट्रक्शन होती है वह एकदम प्रीमियम टाइप हाउस कंस्ट्रक्शन होती है, इसमें सभी ब्रांडेड मटेरियल्स यूज किए जाते हैं। इस टाइप की कंस्ट्रक्शन एकदम लग्जरी हाउसेज के लिए की जाती है। दूसरी है बी क्लास कंस्ट्रक्शन, जो जनरली हर आम आदमी बी क्लास कंस्ट्रक्शन ही करवाता है। और थर्ड है सी टाइप कंस्ट्रक्शन, जो लोड बेयरिंग कंस्ट्रक्शन की जाती है, इसमें कॉलम बीम वगैरह नहीं यूज किए जाते। इसमें टोटल घर का लोड ब्रिक्स वॉल पर ही रहता है। कंस्ट्रक्शन के लिए 300 से 500 रुपए पर स्क्वायर फीट तक आया है। बी क्लास की कंस्ट्रक्शन के लिए आपके 200 से 250 रुपए पर स्क्वायर फीट तक रहेंगे और सी क्लास की कंस्ट्रक्शन के लिए 150 से 170 रुपए स्क्वायर फीट तक रहता है। तो अगर हम घर बनाने का लेबर रेट देखें और मान लो आपका टोटल कंस्ट्रक्शन एरिया 1000 स्क्वायर फीट है और बी क्लास की कंस्ट्रक्शन है, तो बी क्लास की कंस्ट्रक्शन का अगर मैं लेबर रेट देखूं तो ये होगा अप्रोक्स 2 से 2.5 लाख रुपए तक। यानी कि अगर हम बी क्लास की हाउस कंस्ट्रक्शन का अगर मिनिमम रेट भी लेकर चलें तो 1000 स्क्वायर फीट हाउस की कंस्ट्रक्शन में हमारा मिनिमम 2 लाख रुपए तक लेबर कॉन्ट्रैक्टर को जाएगा। अगर हम 2 फ्लोर बनाएंगे तो 4 लाख और 3 फ्लोर का 6 लाख रुपए तक सिर्फ लेबर खर्चा होगा। ऐसे ही अगर मैं विद मटेरियल पर काम देने की बात करूं तो इसमें भी ए क्लास की कंस्ट्रक्शन का रेट है 1500 रुपए से 1800 रुपए स्क्वायर फीट तक। बी क्लास की कंस्ट्रक्शन का विद मटेरियल रेट है 1150 से 1400 रुपए पर स्क्वायर फीट तक और सी क्लास की कंस्ट्रक्शन का रेट है 850 से 1100 रुपए स्क्वायर फीट तक। तो बी क्लास की हाउस कंस्ट्रक्शन का हमें रेट पड़ेगा 1000 स्क्वायर फीट के लिए लगभग 11.5 लाख रुपए से 14 लाख रुपए तक। एक्सकवेशन कॉन्ट्रैक्टर इस रेट में पहली बात तो आपको 5 फीट तक फुटिंग फाउंडेशन के लिए एक्सकवेशन करके देगा, इससे ज्यादा डेप्थ पर वो एक्स्ट्रा चार्ज लेगा। सेकंड, वो फाउंडेशन कंप्लीट करके देगा बिलो ग्राउंड लेवल 4 फीट तक और अबव ग्राउंड लेवल 3 फीट तक with steel binding and concreting.
तीसरा, वो आपको सभी फुटिंग, कॉलम, स्टेयर्स और स्लैब की रीइंफोर्समेंट कंप्लीट करके देगा। इन सभी की कंक्रीट करके देगा, चाहे वो प्लिंथ लेवल तक पीसीसी हो या स्लैब लेवल तक की कंक्रीटिंग। कॉन्ट्रैक्टर इस रेट में सभी स्ट्रक्चरल आइटम्स जैसे फुटिंग, बीम, कॉलम, स्लैब और स्टेयरकेस सभी की शटरिंग करेगा और जो भी इन सब में शटरिंग मटेरियल यूज होगा जैसे पलाई, बांस, बल्ली, वो सब भी कॉन्ट्रैक्टर का ही रहेगा, उसे वह आपको नहीं देना होगा। वो पूरे घर को ब्रिक वर्क करेगा, चाहे आपको नौ इंच ब्रिक वर्क कराना हो या चार इंच। एट्थ है प्लास्टरिंग वर्क, जिसमें पूरे घर का अंदर व बाहर का प्लास्टर इंक्लूड रहेगा। इसके साथ साथ सीलिंग प्लास्टर इंक्लूड रहेगा। इसका बहुत से कॉन्ट्रैक्टर एक्स्ट्रा अलग से चार्ज करते हैं, तो ये पहले ही तय करके एग्रीमेंट में लिखवा ले कि सीलिंग का प्लास्टर भी इसी रेट में इंक्लूड होगा। नाइन्थ है स्कैफोल्डिंग, जिसे भाड़ा भी बोला जाता है, जो ब्रिक वर्क, प्लास्टर और पेंट वर्क के लिए यूज की जाती है। वो भी कॉन्ट्रैक्टर ही फिक्स करता है और उसी के स्कोप में रहती है। टेंथ है टाइल या मार्बल लगवाई। आपको अपने घर के फ्लोर में जो भी लगवाना हो, टाइल्स या मार्बल, कॉन्ट्रैक्टर इसी रेट में पूरे घर की फ्लोरिंग करके देगा। पर हां, अगर आप बाथरूम, टॉयलेट या किचन की दीवार पर टाइल्स लगवाने वाले हो तो कुछ कॉन्ट्रैक्टर इसका अलग चार्ज करते हैं और कुछ इसी रेट में करके दे देते हैं। तो ये भी आप कॉन्ट्रैक्टर से रेट फिक्स करते हुए जरूर तय कर लें और एग्रीमेंट में लिखवा लें। इसके बाद कॉन्ट्रैक्टर इसी रेट में आपको प्लास्टर का एक सिंपल एलिवेशन बनाकर देगा। पर अगर आपको एलिवेशन पर टाइल्स वगैरह लगानी है या कुछ कॉम्प्लिकेटेड डिजाइन बनवाना है तो उसके लिए आपको एक्स्ट्रा पे करना होगा। पर सिंपल प्लास्टर एलिवेशन इसी रेट में इंक्लूड रहता है। अब जो मैं चार काम बता रहा हूं, ये कुछ कॉन्ट्रैक्टर तो इसी रेट में कर देते हैं और कुछ इन कामों का एक्स्ट्रा चार्ज करते हैं। जैसे नंबर वन, किचन में स्लैब इंस्टॉलेशन, स्लैब पर ग्रेनाइट वगैरह लगाना और कोटा स्टोन वगैरह से पार्टीशन वगैरह बनाकर देना, तो ये पहले ही आपको तय करना होगा कॉन्ट्रैक्टर रेट फिक्स करते हुए। सेकंड, बहुत से कॉन्ट्रैक्टर इस रेट में पैरापेट वॉल बनाकर नहीं देते, जो ऊपर छत पर चारों तरफ बनाई जाती है तीन फीट की हाइट तक। ये भी आप रेट फिक्स करते हुए पहले ही डिसाइड करेंगे कि वह बनाकर देगा या नहीं। तीसरा, वो आपको ओवरहेड वाटर टैंक और बाहर सेप्टिक टैंक बनाने में भी प्रॉब्लम करते हैं, ये भी आप पहले ही रेट तय करते हुए फिक्स कर लें। और चौथा, कुछ कॉन्ट्रैक्टर इसी रेट में डोर और विंडो फ्रेम भी फिक्स कर देते हैं पर कुछ नहीं करते, तो ये भी आपको पहले ही तय कर लेना है। तो इन सभी कामों का एक एग्रीमेंट आपको पहले ही बनवा लेना है कि जो हमारा रेट है उसी रेट में ये सभी काम आपको करके देने होंगे। आइए अब हम डिस्कस करते हैं कि इस रेट में क्या-क्या काम आपके इंक्लूड नहीं होते, जिनके आपको अलग से एक्स्ट्रा चार्ज देना होते हैं। सबसे पहली बात तो जो आप अपने मकान का प्लान यानी कि नक्शा टू डी थ्री डी डिजाइन बनवाओगे वो आपको अलग से बनवाना होगा, जिसका रेट अप्रोक्स चार से छह रुपए पर स्क्वायर फीट तक पड़ जाता है। सेकंड, प्लिंथ लेवल पर जो अर्थ फिलिंग मींस मिट्टी भरवाई जाती है वो भी आपको कॉन्ट्रैक्टर नहीं करके देता, ये भी आपको खुद से करवानी पड़ती है। थर्ड, बहुत से कॉन्ट्रैक्टर इसी रेट में आपको सात फीट हाइट तक जो बाथरूम, टॉयलेट या किचन में आप दीवार पर टाइल लगवाएंगे वो नहीं लगा कर देते, ये आपको पहले ही तय करना होता है। चौथा, इस रेट में कॉन्ट्रैक्टर आपको किसी भी तरह का किचन, टॉयलेट या बाथरूम में होने वाला प्लम्बिंग वर्क नहीं करके देगा।
पांचवा, वह आपको इलेक्ट्रिकल वर्क फिटिंग भी नहीं करके देगा। छठा, वह इस रेट में आपकी स्टेयर्स और बालकनी की रेलिंग और मेन गेट फिक्स नहीं करके देगा। सातवां, वह आपके घर में व्हाइट वॉश नहीं करके देगा, जैसे पुट्टी या POP work, paint polish work भी नहीं करके देगा। इसमें वह आपको किसी भी तरह का वुड वर्क जैसे दरवाजे, खिड़कियां, चौखट, फर्नीचर और वार्डरोब्स का किसी भी तरह का काम नहीं करके देगा। मॉडुलर किचन भी बनाकर नहीं देगा। इसमें वह आपको किचन स्लैब इंस्टॉलेशन और पार्टीशन वॉल भी नहीं बनाकर देता। कुछ कॉन्ट्रैक्टर बना भी देते हैं, इसीलिए ये आपको पहले ही तय कर लेना है। कुछ कॉन्ट्रैक्टर आपको तीन फीट हाइट तक जो छत पर पैरापेट वॉल बनती है वो भी बनाकर नहीं देते, तो ये भी आप पहले ही तय कर लें। इसमें वो आपको ओवरहेड वाटर टैंक और सेप्टिक टैंक भी नहीं बनाकर देगा। किसी भी तरह की कैंटिलीवर और एलिवेटेड स्लैब नहीं बनाएगा, इसके लिए भी आपको एक्स्ट्रा चार्ज पे करना होगा। मेन गेट का रैंप बनाकर नहीं देगा। किसी भी तरह के टर्माइट रेजिस्टेंट और वाटर प्रूफिंग और डैम्प प्रूफिंग के लिए भी आपको एक्स्ट्रा पैसे देने होंगे। और इस रेट में किसी भी तरह का फॉल सीलिंग वर्क भी वो आपको नहीं करके देगा। तो इन सभी कामों के लिए आपको एक्स्ट्रा चार्ज देने पड़ते हैं। पर इनमें से कुछ काम ऐसे हैं जैसे बाथरूम किचन की दीवार पर tiles, parapet walls, door window frame fixing, main gate ramp construction और water and septic tank construction वगैरह। ये कुछ ऐसे काम हैं जो बहुत से कॉन्ट्रैक्टर तो सेम रेट में कर देते हैं और बहुत से कॉन्ट्रैक्टर नहीं करके देते, एक्स्ट्रा चार्ज करते हैं। तो इनमें से तय किए गए रेट में कॉन्ट्रैक्टर आपको क्या क्या काम करके देगा और क्या नहीं करके देगा, ये आपको पहले ही उसे कन्विंस करके फिक्स करवाने पड़ते हैं। तो इस बात का आप ध्यान रखें कॉन्ट्रैक्ट का रेट डिसाइड करते हुए। तो ये तो थे वे काम जो इस रेट में इंक्लूड और एक्सक्लूड रहते हैं। आइए अब मैं आपको ये भी बता दूं कि इस रेट में मटेरियल्स यानी कि जो कंस्ट्रक्शन टूल्स रहते हैं वो क्या क्या इंक्लूड रहते हैं जो कॉन्ट्रैक्टर के स्कोप में रहते हैं। इन सभी मेटेरियल का कॉन्ट्रैक्टर आपसे एक्स्ट्रा चार्ज नहीं करेगा। ये सभी मेटेरियल कॉन्ट्रैक्टर के पास ऑलरेडी रहते हैं। जैसे पहला तो सभी बेसिक कंस्ट्रक्शन टूल्स जैसे छैनी, हथौड़ा, फावड़ा, गैंती, परात, कुदाल, बेलचा, टेप, रस्सी, करनी, फंटी, तसला, सब्बल और सीढ़ी वगैरह, ये सभी मटेरियल्स कॉन्ट्रैक्टर ही अरेंज करेगा, आपको अरेंज नहीं करने होते। नंबर टू, कंक्रीट मिक्सचर जो कंक्रीट बनाने के लिए यूज होता है, ये भी कॉन्ट्रैक्टर ही लेकर आता है। नंबर थ्री, हर तरह का शटरिंग मटेरियल जैसे column shuttering, slab shuttering plate, चाहे वो वुड की हो या स्टील की, हर तरह का टिम्बर मटेरियल जैसे बैम्बूज और बल्ली वगैरह, ये भी टोटल मटेरियल कॉन्ट्रैक्टर को ही लाना होता है। नंबर फोर, प्लेट कॉम्पैक्टर और कंक्रीट वाइब्रेटर, ये भी कॉन्ट्रैक्टर को ही देना होता है। व्हील बैरो जो कंक्रीट वगैरह को शिफ्ट करने के लिए या कंस्ट्रक्शन मटेरियल को शिफ्ट करने के लिए यूज किए जाते हैं, ये भी कॉन्ट्रैक्टर लाएगा। और नंबर सिक्स, हर तरह का ग्राइंडर, टाइल कटर मशीन और फ्लोर पॉलिशिंग मशीन भी कॉन्ट्रैक्टर के स्कोप में रहती है। ऊपर बताए गए सभी मटेरियल कॉन्ट्रैक्टर ही लेकर आता है, बस आपको उसे बिजली, पानी और क्यूरिंग के लिए एक लड़का देना होता है, ये आपके स्कोप में रहता है। तो फ्रेंड्स, ये सभी मटेरियल और वर्क है जो इसी रेट में इंक्लूड और एक्सक्लूड होते हैं। वीडियो काफी लंबी हो गई है, पर फ्रेंड्स पूरी जानकारी के लिए समय तो देना ही पड़ेगा। मैं चाहता हूं कि आपको किसी भी तरह का कंफ्यूजन न रहे, सब क्लियर हो जाए एक ही वीडियो में। तो आइए अब मैं आपको बताता हूं कि किसी भी ठेकेदार को चूज करते हुए मींस काम देते हुए आपको किन किन बातों का ध्यान रखना होता है, ध्यान से देखना फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, किसी भी ठेकेदार को काम देते हुए मेनली दो चीजें आपको जरूर करनी है। पहली तो ठेकेदार से यह जरूर क्लियर करें कि वह आपको मकान कितने टाइम में कंप्लीट करके देगा, क्योंकि जितने टाइम आपका कंस्ट्रक्शन में बढ़ता है उतनी आपकी कंस्ट्रक्शन कॉस्ट बढ़ती चली जाती है। और दूसरी बात कि कभी भी एक्सपीरियंस ठेकेदार को ही काम दे और उसकी पुरानी साइट पर जरूर विजिट करें, जिससे आपको उसकी काम करने की क्वालिटी और फिनिशिंग का पता चल जाएगा। और हो सके तो पुराने होम ओनर से भी जरूर संपर्क करें और उनसे उस कॉन्ट्रैक्टर के बारे में फीडबैक लेने की कोशिश करें, ताकि पता चल सके कि यह ठेकेदार किस क्वालिटी का मटेरियल यूज करता है और कितने टाइम में कंस्ट्रक्शन पूरी करके देता है। तो मेनली इन दो बातों का आपको हमेशा ध्यान रखना है किसी भी ठेकेदार को काम देते समय। और अब हम बात करेंगे कि पेमेंट प्लान आपको कैसे कैसे बनाना है, कि आप ठेकेदार को पेमेंट कैसे कैसे करेंगे। ये पेमेंट प्लान भी आपको पहले ही बना लेना है और एग्रीमेंट में लिखवा देना चाहिए। जैसे एग्रीमेंट के साइन होने पर यानी कि एक्सेप्टेंस पर 10% पेमेंट दे दी जाएगी, कॉलम रीइंफोर्समेंट कंप्लीट होने पर 20% पेमेंट दी जाएगी, प्लिंथ लेवल यानी कि डीपीसी लेवल तक कंप्लीट होने पर 25% पेमेंट दे दी जाएगी, कॉलम कास्टिंग के बाद 35% पेमेंट दी जाएगी, ब्रिक वर्क कंप्लीट होने पर 45% पेमेंट दी जाएगी, स्लैब कास्टिंग के लिए रेडी होने पर 50% पेमेंट दी जाएगी, स्लैब कास्टिंग कंप्लीट होने के बाद 60% पेमेंट दी जाएगी, प्लास्टर कंप्लीट होने के बाद 70% पेमेंट दी जाएगी, फ्लोरिंग कंप्लीट होने के बाद 80% पेमेंट दी जाएगी, पैरापेट वॉल कंप्लीट होने पर 85% पेमेंट दी जाएगी और किचन स्लैब पार्टीशन का काम होने पर 100% पेमेंट कर दी जाएगी। ये पेमेंट शेड्यूल आप तय किए गए टोटल वर्क के बेसिस पर अपने हिसाब से भी बना सकते हो, मगर आपको ये पेमेंट प्लान जरूर बनाना है। और लास्ट में कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स। पहली बात कि कॉन्ट्रैक्टर का काम और रेट डिसाइड करते हुए यह ध्यान रखना है कि कोई भी आइटम छूट ना जाए, आपको हर आइटम इंक्लूड कराना है और एग्रीमेंट जरूर बनवाएं जिसमें सभी मटेरियल स्पेसिफिकेशन जरूर लिखवानी है। जैसे टाइल्स किस कंपनी की यूज होगी, किस रेट तक की यूज होगी, प्लम्बिंग फिटिंग जीआई की रहेगी या सीपीवीसी की, और फ्रंट एलिवेशन में टाइल लगाएगा या आपको प्लास्टर करके देगा वगैरह वगैरह। अगर आप विद मेटल काम दो तो मेटल सिलेक्शन में आपको बहुत केयरफुल रहना होता है। बेहतर रहेगा कि आप किसी एक्सपर्ट की सलाह लेकर ही एग्रीमेंट बनवाएं किसी भी कॉन्ट्रैक्टर को विद मेटल काम देने से पहले। और काम देने से पहले मेटल का ब्रांड और मिनिमम प्राइस वैल्यू भी डिफाइन कर लेनी चाहिए। सेकंड, ठेकेदार से पहले ही पूछकर एग्रीमेंट में लिखवा दे कि वह घर कितने टाइम में कंप्लीट करके देगा और नहीं किया तो वह क्या जुर्माना देगा। थर्ड, ठेकेदार से यह भी पहले ही फिक्स कर ले कि वह क्या क्या कंस्ट्रक्शन मशीनरी और टूल्स देगा और कौन कौन सी चीजें उसके अंडर नहीं होंगी और एग्रीमेंट में मेंशन करवा दे। नंबर फोर, एक्स्ट्रा काम जो भी ठेकेदार करेगा जो इस रेट में इंक्लूड नहीं है, उस एक्स्ट्रा काम के रेट भी पहले ही तय करके एग्रीमेंट में लिखवा ले, नहीं तो बाद में परेशानी होती है। और नंबर फाइव, कि रेट के अकॉर्डिंग वो क्या क्या काम करके देगा ये भी डेफिनेटली।